हेलो गाइस, क्या हालचाल। ये है YG Law और आज का हमारा टॉपिक है philosophical school of jurisprudence. काफी काफी सारे लोग इसको पढ़ा देते हैं कि philosophical school of jurisprudence और natural law school same same, लेकिन it is not same same, it is a little different different. तो क्या डिफरेंस है हम देखते हैं। बेसिकली नेचुरल लॉ स्कूल का ऑफशूट ही है वो, लेकिन डिफरेंस है थोड़ा, सेम सेम नहीं है।
Philosophical school को नेचुरल लॉ स्कूल का पार्ट मानो, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है और बहुत ही की डिफरेंस है। वो डिफरेंस क्या है? नेचुरल लॉ स्कूल में हमने पढ़ा था कि certain laws which are immutable और इटर्नल। ऐसा नेचुरल लॉ स्कूल बोलता है कि कुछ लॉज होते हैं जो होते ही हैं, आप उसमें कोई चेंज नहीं कर सकते, सोसाइटी कोई सी भी हो, टाइम पीरियड कोई सा भी हो, कुछ इटर्नल लॉज होते हैं जो अफेक्टेड नहीं होते ह्यूमन बिलीफ से, सोसाइटी से, एटीट्यूड से, टाइम से, किसी चीज़ से। परमानेंट ट्रूथ्स होती हैं वो। ये लॉज को क्या बोला नेचुरल लॉ स्कूल ने? Divine law, moral law, law of reason और लॉ ऑफ गॉड। ये सारे इनके नाम होते थे। बेसिकली गॉड से रिलेट होता था नेचुरल लॉ में जो भी लॉ होता है। Philosophical school ने क्या करा, Philosophical school के जो थिंकर हैं उनका मेन जो एम्फेसिस होता है ना, वो एम्फेसिस उनका रीजन पे होता है, लॉजिक पे होता है। उन्होंने God, divine law, moral law ये सब हटा दिया, उन्होंने रीजन लॉजिक पे ज़्यादा बात करी है। तो अब जैसे अपन ने देखा नेचुरल लॉ स्कूल में भी रीजन पे ही बात होती है, क्योंकि गॉड ने आके तो कुछ बताया नहीं है, तो गॉड क्या चाहते हैं वो रीजन से रिड्यूस करा, लेकिन अल्टीमेट कौन है ऊपर? गॉड। लेकिन Philosophical school में अल्टीमेट ऊपर कौन है? रीजन। तो ये एक की डिफरेंस है दोनों में। Philosophical school also has the same thought that there are certain ideals. Philosophical school का मानना भी यही है कि कुछ परमानेंट ट्रूथ, जैसे नेचुरल लॉ बोला वैसे कुछ आइडियल्स होते हैं सोसाइटी के, और सोसाइटी उन्हीं के लिए स्ट्राइव करती है और उन आइडियल्स को फुलफिल करने के लिए लॉ बनाती है सोसाइटी। ये Philosophical school और नेचुरल लॉ स्कूल का डिफरेंस है। मतलब इनका गोल सेम है, लेकिन यहाँ पे नेचुरल लॉ स्कूल गॉड के थ्रू जो गोल पे पहुंचता है वो ये रीजन के थ्रू पहुंचना चाहते हैं। ये दोनों का ही बिलीफ है कि कुछ आइडियल्स हैं उनको परस्यू करना जरूरी है। Natural law is inclined more towards God as a basis of those ideals और philosophical school bases it more on reason and logic. तो जैसा कि मैंने आपको बताया, philosophical school is basically removing God out of equation and basing everything purely on reason and logic. तो ये मैं आपको क्यों समझा रहा हूँ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में क्या कोट आती है? कोट आती है कि ये फलाना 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 बात किसने बोली है। अब नीचे चार फिलोसफर के नाम दे देते हैं, तो अपने को हर फिलोसफर का वर्ड टू वर्ड कोट तो याद होता नहीं है, कभी होता है तो बहुत ही बढ़िया बात है, लेकिन हर बार नहीं होता। तो आप एक गेस मार सकते हो कि नेचुरल लॉ स्कूल के जो कोर वाले फिलोसफर थे, सोक्रेटिस, एरिस्टोटल, उन्होंने बोली थी क्या डिवाइन लॉ की बात हो रही थी क्या, लॉ ऑफ गॉड की बात हो रही थी क्या, या फिर रीजन और लॉजिक की ज़्यादा बात हो रही थी तो इन्होंने बोली होगी Philosophical school वालों ने। तो आप ऐसे डिफ्रेंशिएट कर पाओगे, ठीक है, और एक एजुकेटेड गेस मार पाओगे। एजुकेटेड गेस के बहुत नंबर होते हैं, ध्यान रखना। ऐसा होता है कि 100 क्वेश्चन आते हैं नेट में, 100 में से आपको क्या पता 50 में ही आप श्योर हो, लेकिन ऐसा हो सकता है कि वो 50 के बाद 20 और में आप ऐसा एजुकेटेड गेस मारोगे सही चला जाए, तो वो एजुकेटेड गेस के लिए एजुकेटेड होना पड़ता है। तो ये वीडियो में मैं इसीलिए आपको ये डिफरेंसेस समझा रहा हूँ, philosophical school में क्या डिफरेंस है, नेचुरल लॉ स्कूल में क्या डिफरेंस है। दोनों सेम ही है, कोर प्रिंसिपल दोनों के सेम है, और काफ़ी वीडियोज़ में और लेक्चर्स में और आप यहाँ नोट्स वगैरह में देखोगे सेम बोल देते हैं इनको, सेम नहीं है, इनका थोड़ा सा डिफरेंस है। और वो डिफरेंस क्यों ज़रूरी है, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो अपने को पता होना चाहिए कि ये कौन से फिलोसफर ने बोला है। तो philosophical school के जो फिलोसफर्स हमको पढ़ने हैं उनमें सबसे पहले हैं Hugo Grotius. Hugo Grotius father of philosophical school माने जाते हैं क्योंकि वो पहले ऐसे इंसान थे जिन्होंने लॉ ऑफ रीजन को सेपरेट किया डिवाइन लॉ से। उन्होंने बोला अलग अलग चीज़ें हैं। उन्होंने बोला कि सिस्टम ऑफ नेचुरल लॉ जो है ना वो रीजन से बनता है, वो कोई ऊपर से भगवान के थ्रू नहीं आता। आदमी का नेचर होता है कि वो सोशल होता है, इसलिए वो आपस में मिलजुल के रहता है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट बनता है और सोसाइटी बनती है और लॉ बनते हैं। ऐसा नहीं भगवान ने बोला है इसलिए लॉ बनते हैं, नेचर का जो बेसिक रीजनिंग है उसकी वजह से साथ में पूरा सिस्टम बनता है लॉ का। इनको फादर ऑफ इंटरनेशनल लॉ भी माना गया है क्योंकि इन्होंने पहले इंसान है ये जिन्होंने बोला था कि जो सोसाइटी ऑफ स्टेट्स है ना, जो आपस में सारे स्टेट्स रह रहे हैं, ये देश और ये देश आपस में मिलजुल के रह रहे हैं, ये मिलजुल के इसलिए नहीं रह रहे कि ये सब एक दूसरे पे फोर्स एग्जर्ट कर रहे हैं, ये सब मिलजुल के इसलिए रह रहे हैं क्योंकि इन्होंने आपस में अग्रीमेंट कर रखा है और इनके मतलब आपस में बेसिकली एक लीगल सिस्टम चलता है। मतलब इंटरनेशनल लॉ का कॉन्सेप्ट आने से पहले यही था कि जो आपका देश है वो देश में आपका लीगल सिस्टम है, लेकिन दूसरे देश का अपना लीगल सिस्टम है, ये भी सॉवरेन और ये भी सॉवरेन, तो इन दोनों के ऊपर कौन सा लीगल सिस्टम है। तो इन्होंने पहला ये आइडिया दिया कि ये दोनों भी आपस में म्यूचुअली डिसाइडेड लॉज के थ्रू चलते हैं, तो इनको फादर ऑफ इंटरनेशनल लॉ भी बोला जाता है। इनकी फेमस किताब है ये, उसके ऊपर लिखा हुआ गया on the law of war and peace, de Oerbille Espaces, जो भी है इसको जो नीदरलैंड की लैंग्वेज होगी उसमें जो भी लिखा हुआ है। बुक का नाम है on the law of war and peace, international law से रिगार्डिंग है। इस पे क्वेश्चन आ जाता है बहुत बार कि Hugo grotius की बुक कौन सी है, on the law of war and peace इनकी बुक है। Hugo grotius के बाद बात करेंगे हम तीन जर्मन फिलोसफर्स की। एक तो है immanuel kant, एक है Hegel और एक है Fichte. सबसे पहले कांट की बात करते हैं। immanuel kant, kant ने Ethics के बारे में बात करी है और लॉ को उससे रिलेट करा है। कांट का ये मानना है कि एक ह्यूमन होता है ना, तो वो जो भी करता है मॉरल एक्शन या कोई भी एक्ट करता है तो उसके इमोशंस का उसमें कोई हाथ नहीं होना चाहिए, उसकी ह्यूमन इंक्लिनेशंस का उस एक्ट में कोई हाथ नहीं होना चाहिए। उसका जो मोटिवेशन है उस एक्ट करने के पीछे वो एकदम ऑब्लिगेशन बेस्ड होना चाहिए और सोचा समझा होना चाहिए, इमोशनल नहीं होना चाहिए कभी भी, और हमेशा सर्टेन रूल्स एंड गाइडलाइंस के हिसाब से होना चाहिए।
कुछ नहीं समझ आया? इसको ऐसे समझो, इनके कॉन्सेप्ट का नाम है Categorical imperative. Categorical imperative का यह मतलब है कि एक unconditional moral obligation which is binding in all circumstances and is not dependent on a person's inclination और पर्पस। इनके हिसाब से सोसाइटी में हर ह्यूमन है, अब जैसे मान लो ये ह्यूमन है तो इसकी एक्ट सारी की सारी वही एक्ट्स होनी चाहिए जो ये एक्सपेक्ट करता है बाकी की सोसाइटी से। मतलब अगर आप चाहते हो कि सोसाइटी में कोई मर्डर नहीं करे तो आप खुद मर्डर नहीं कर सकते, यहाँ तक ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हो सोसाइटी में कोई झूठ नहीं बोले तो आप झूठ नहीं बोल सकते। अब प्रॉब्लम कहाँ आती है, आप कभी भी झूठ नहीं बोल सकते। ये एक बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है, कांट का क्रिटिसिज्म भी है कि मान लो कोई मर्डरर, कोई सीरियल किलर आपके गेट पे आता है और वो आपके गेट पे आके नॉक करता है और पूछता है कि where is your wife and where is your son, और आपको पता है कि आपने उसको झूठ नहीं बोला, सच बताया, तो वो जाके उनको मर्डर कर देगा। तो आप इधर भी एक कांट का Categorical imperative अगर फॉलो करते हो तो आप चाहते हो दुनिया में सब सच बोलें, तो आप इस सिचुएशन में भी सच बोलोगे क्या? क्योंकि आपके इमोशन और ह्यूमन इंक्लिनेशन का तो कोई रोल नहीं होना चाहिए आपके मॉरल एक्शन पे, तो आप यहाँ पे झूठ नहीं बोल सकते इसको। तो ये Categorical imperative की एक अब्सर्डिटी है और आप Categorical imperative समझ भी गए होगे। Basically everyone should act in a way that their actions can be made a maxim of general action. समझ रहे हो, जो सोसाइटी में जनरली सब करवाना चाहते हो आप सबसे, वही आपको खुद को करना पड़ेगा। अब इससे आप एक और चीज़ सीखो, Kant is responsible for the most prominent and well known form of deontological ethics. ये deontology काफ़ी बार jurisprudence में एक टेक्निकल टर्म आता है। इसका क्या मतलब होता है? अभी अपन ने कांट की किस चीज़ में बात करी? Categorical imperative की बात करी। Categorical imperative क्या था? बेसिकली सबकी ड्यूटी और ऑब्लिगेशंस क्या है। Categorical imperative ये बताता है ना कि हर इंसान की ये ड्यूटी है और उसको वैसे ही फॉलो करना चाहिए बिना इमोशन को दिमाग में लिए। तो deontology बेसिकली है study of nature of duty and obligations. तो आगे फ्यूचर में कभी भी वर्ड आए डिओंटोलॉजिकल Ethics तो याद रखना वो है ethics in relation to duty and obligation. The study of nature of duty and obligations is deontology. तो ये हो गया कांट और उनका Categorical imperative. अब देखो आप ये Philosophical School के हैं तो इनका Categorical imperative एकदम रीजनिंग पे बेस्ड है। इनके ऐसा नहीं है कुछ कि हर आदमी को हमेशा सच बोलना चाहिए क्योंकि सच बोलना अच्छी बात होती है, नहीं, इन्होंने बोला क्योंकि आप खुद एक्सपेक्ट करते हो सारी सोसाइटी से हमेशा सच बोलने के लिए, इसलिए आपको सच बोलना चाहिए। अच्छी बुरी बात नहीं पता, रीजन और लॉजिक Philosophical School में नंबर 1 प्रायोरिटी। और कांट का सबसे फेमस काम है जिसमें उन्होंने सब बताया मेनली, वो है क्रिटिक ऑफ प्योर रीजन। ये भी क्वेश्चन आ जाता है, रट लेना, कांट की किताब है critique of pure reason. Next बात करते हैं Hegel की।
Hegel ने क्या दिया? Hegel ने दिया डायलेक्टिकल रीजनिंग या डायलेक्टिकल मेथड या डायलेक्टिकल प्रोसेस, जो भी इसको बोल लो, ठीक है। डायलेक्टिकल मेथड या प्रोसेस क्या होता है बेसिकली? डायलेक्टिक और dialectics, also known as the dialectical method, is at base a discourse between two or more people holding different points of view about a subject but wishing to establish the truth through reasoned methods of argumentation. अब इसमें इसको समझो ऐसे कि मान लो पॉइंट ऑफ व्यू ए है, ये एक पॉइंट ऑफ व्यू है और इसके अपोजिट एक पॉइंट ऑफ व्यू बी है। ये दोनों आपस में भिड़ेंगे तो एक नया पॉइंट ऑफ व्यू आएगा सी, जो इन दोनों से मिलता जुलता होगा। फिर ये सी पॉइंट ऑफ व्यू एक और नए पॉइंट ऑफ व्यू से भिड़ेगा जो कि डी है। फिर एक और पॉइंट ऑफ व्यू आएगा ई। अब ये ई पॉइंट ऑफ व्यू एक और पॉइंट ऑफ व्यू से भिड़ेगा जो पॉइंट ऑफ व्यू एफ है, और फिर इसके बाद आ जाएगा जी। ऐसे ये जो पूरी प्रोसेस है ना, भिड़ भिड़ के भिड़ भिड़ के नए पॉइंट ऑफ व्यू आता जाना, नई नॉलेज आता जाना, उसको डायलेक्टिकल प्रोसेस बोलते हैं। अब आपने अगर jurisprudence पहले पढ़ी है तो आपने जरूर सुना होगा थीसिस, एंटीथीसिस और सिंथेसिस। ये आपने कार्ल मार्क्स के रिगार्ड में सुना होगा, लेकिन कार्ल मार्क्स ने ये चीज़ नहीं बनाई है, ये चीज़ Hegel ने भी नहीं बनाई है। मतलब ये डायलेक्टिकल प्रोसेस Hegel ने दिया था, लेकिन Hegel ने कभी थीसिस, एंटीथीसिस और सिंथेसिस वर्ड यूज़ नहीं किया था। ये थीसिस, एंटीथीसिस, सिंथेसिस भी ऐसे ही होगा कि ये थीसिस है और इसका एक एंटीथीसिस है और ये दोनों आपस में मिलकर सिंथेसिस हो जाएंगे। फिर ये सिंथेसिस एक नए एंटीथीसिस से भिड़ेगा और फिर एक नया सिंथेसिस आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो तीन टर्म है ये भी Hegel ने नहीं दिए। Hegel ने प्रोसेस जरूर डिस्क्राइब किया था कि कैसे काम करेगा, लेकिन जो ये एक्चुअल टर्म है थीसिस, एंटीथीसिस और सिंथेसिस, ये दी है Fichte ने। तो Hegel और Fichte का ये रिलेशन है आपस में। Hegel ने डायलेक्टिकल मेथड या प्रोसेस दिया और Fichte ने ये टर्म दी थी पहली बार, थीसिस, एंटीथीसिस और सिंथेसिस। और ये दोनों ही immanuel kant के साथ तीन जर्मन फिलोसफर्स थे जो अपने philosophical school से बिलोंग करते हैं, बेसिकली natural school से बिलोंग करते हैं, लेकिन उसके सब में philosophical school से। नेक्स्ट फिलोसफर है अपने John Rawls. अब आप बोलोगे John Rawls तो आपने नेचुरल लॉ स्कूल में भी पढ़ाए थे, बिल्कुल पढ़ाए थे, लेकिन आपको बात ध्यान रखनी पड़ेगी कि ये सारे स्कूल वाटर टाइट कंपार्टमेंट्स नहीं है, इनमें थोड़ा आपस में होता है इंटरजेक्शन ऊपर नीचे। तो John Rawls हम philosophical school में ही पढ़ेंगे क्योंकि रेलेवेंस है इधर। John Rawls क्या थे? John Rawls एक बहुत ही मॉडर्न डे फिलोसफर थे, मतलब 20th century के, और इन्होंने थ्योरी ऑफ जस्टिस एक किताब लिखी थी जो इनकी बहुत ही रिकॉर्ड ब्रेकिंग बिकी थी। और इस थ्योरी ऑफ जस्टिस में इन्होंने दो प्रिंसिपल बताए थे, मतलब दो तो नहीं, एक ही प्रिंसिपल है, एक ही चीज़ का पार्ट है, veil of ignorance और original position. इन दो प्रिंसिपल को आप ऐसे समझो कि मान लो आपको बनाने हैं सोसाइटी के रूल्स, तो सोसाइटी के रूल्स जो भी बना रहा है उसके सामने एक वेल होगा। वेल क्या होता है, जैसे जो ऐसे अपने क्रिश्चियन ब्राइड नहीं पहनती सामने एक जालीदार थोड़ा सा जिसमें दिखता नहीं है ज़्यादा, तो वो उसे वेल बोलते हैं। तो वेल मतलब एक पर्दा, एक पर्दा ऑफ इग्नोरेंस होगा। मतलब जो आदमी इस पर्दे के इधर होगा, जो original position पे होगा, जो पर्दे के इधर जो पोजीशन है ना, ये original position है। तो जो original position पे होगा, जिसको सोसाइटी के रूल्स बनाने हैं, उसको सोसाइटी के बारे में ये नहीं पता कि वो सोसाइटी में कौन होगा। तो बेसिकली आप original position पे आओ, आप भूल जाओ कि आप लड़का हो, लड़की हो, आदमी हो, औरत हो, बच्चा हो, ठीक है, आपका जेंडर क्या है, आपकी कास्ट क्या है, आपका रिलीजन क्या है, आपकी नेशनैलिटी क्या है, आप कहाँ क्या हो, आप क्या खाते हो, क्या पीते हो, वेजिटेरियन हो, नॉन वेजिटेरियन हो, सब कुछ भूल जाओ आप, और फिर आप सोसाइटी के रूल बनाओ। तो अब कोई इंसान जिसको नहीं पता कि वो लड़का है या लड़की, तो वो सोसाइटी के रूल कैसे बनाएगा? वो लड़का और लड़की के लिए सेम बनाएगा। किसी को नहीं पता वो वेजिटेरियन है नॉन वेजिटेरियन है, तो वो बीफ बैन या नॉन वेज बैन नहीं करेगा, ठीक है, लेकिन वो वेजिटेरियनों के लिए भी कोई प्रोविजंस बनाएगा। ऐसे ही उसको नहीं पता कि वो लोअर कास्ट होगा कि अपर कास्ट होगा, तो वो दोनों कास्ट में कोई डिस्क्रिमिनेशन का सिस्टम नहीं बनाएगा। उसको नहीं पता होगा कि वो रईस है कि गरीब है, तो वो गरीबों के वेलफेयर के लिए भी अच्छे लॉज बनाएगा। तो समझ गए ना बेसिक कॉन्सेप्ट। मतलब John Rawls के हिसाब से सोसाइटी के रूल original position पे आके बनाओ और veil of ignorance के सामने आके बनाओ, तो आप जेन्युइन ही बनाओगे, आप गलत कर ही नहीं सकते, क्योंकि आपको खुद को नहीं पता कि आप सोसाइटी में कौन हो। तो आप सबका वेलफेयर ध्यान रखोगे, एक बेसिक मिनिमम वेलफेयर आप सबका ध्यान रखोगे। तो इनका सारा लॉजिक लॉस का क्या था कि सबका वेलफेयर साथ में हो। तो ये यूटिलिटेरियनिज्म के भी प्रोपोनेंट हैं। यूटिलिटेरियनिज्म मतलब most benefit of most people, utilitarian जिसको बोलते हैं। तो ये थे हमारे John Rawls. पर्सनली तो मेरे को John Rawls का जो ये आइडिया है ना, original position और ये veil of ignorance वाला, एक नंबर शानदार आइडिया लगता है, लेकिन प्रैक्टिकल नहीं है क्योंकि सबको पता होता है सोसाइटी में कौन है। सच्ची में veil of ignorance तो होता नहीं है, लेकिन कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा था।
तो गाइस क्विक रिवीजन करें तो Hugo grotius हमने पढ़ा, father of international law, father of philosophical jurisprudence, on the law of war and peace इनकी किताब थी। उसके बाद हमने पढ़ा immanuel kant का Categorical imperative और इनकी किताब थी क्रिटिक ऑफ प्योर रीजन। उसके बाद हमने Hegel और Fichte के बारे में पढ़ा, डायलेक्टिकल थीसिस, एंटीथीसिस, सिंथेसिस के बारे में। और उसके बाद हमने Rawls पढ़े, अभी जो जस्ट पढ़े original position और veil of ignorance. इनके अलावा स्टैमलर भी हैं जिसको आप philosophical school में मान सकते हो। अगर आपने स्टैमलर के बारे में पढ़ना है तो नेचुरल लॉ स्कूल का वीडियो आपने ऑलरेडी देख लिया, उसमें मैंने आपको समझाया ही था law with a variable content, Stammler ने बोला था। अगर आपने नेचुरल लॉ स्कूल का वीडियो नहीं देखा है तो यहाँ पे देख लो, क्योंकि इंपॉर्टेंट है वो, मतलब वो देखे बिना आप ये वीडियो देखना ही नहीं चाहिए था पहली बात तो, लेकिन देख लिया है तो आप नेचुरल लॉ स्कूल वाला वीडियो भी यहाँ पे आएगा, देख लो।
तो गाइस ये हो गया हमारा philosophical law school of jurisprudence. तो हमारा नेचुरल लॉ स्कूल बेसिकली पूरा कंप्लीट हो गया है, क्योंकि जैसा मैंने बताया philosophical school natural law school का ही पार्ट टाइप है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज सब्सक्राइब करो, कमेंट करो और लाइक मार दो अच्छा लगा तो। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।